हेलो मेरी यूट्यूब फैमिलीज, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे होंगे। तो आज अपने किचन में मैं बना रही हूँ lauki ka raita, जो कि बनाती रहती हूँ मैं हमेशा। अभी पराठे का सीज़न चल रहा है, यानी कि ठंड के मौसम में पराठे खूब खा रहे हैं। तो पराठे के साथ ये बहुत ही इजी होता है, बना के इसको स्टोर करके रख सकते हैं और दो पाँच दिन एक सप्ताह आप आराम से खा सकते हैं। ठंड के मौसम में तो आराम से और, और बिल्कुल ख़राब नहीं होता। अगर गर्मी में आप इसको सात दिन रख सकते हैं तो ठंड में आप दस दिन भी इसको रख सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए चलते हैं बनाने की ओर। सबसे पहले लौकी को छील लेंगे। छीलने के बाद इस तरह से पीसेस में कट करके पानी में रख लेंगे, कोई बड़े बर्तन में अच्छे से वॉश कर लेंगे। और फिर देखिए मोटे मोटे मतलब काट लेंगे, सब्जी से थोड़ी सी मोटी साइज़ में काटेंगे इसको। और कट करने के बाद हम इसको कुकर लेंगे और कुकर में जो कट करके हमने रखा है ना लौकी को, उसको डालेंगे। मेरा कुकर थोड़ा छोटा पड़ रहा है, मैं बड़ा कुकर मैंने यहाँ पे नहीं रखा है, तो आप थोड़ा बड़ा कुकर में ही डालें। ये देखिए पूरा फुल हो गया। इधर अर्पित भी डांस कर रहा है, बहुत परेशान करता है उसको, उसके साथ वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। मम्मा मैं बना लूँ, मम्मा मैं कर लूँ। और फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे। लौकी खुद मतलब मॉइस्चर छोड़ता है, यानी कि पानी छोड़ता है, तो पानी डालने की ऐसी ज़रूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये जले ना। तो थोड़ा सा बिल्कुल मतलब चार पाँच चम्मच के करीब मैंने इसमें पानी डाला था। और ये देखिए जब बॉईल हो गया ना, एक सीटी हाई फ्लेम पे और एक बिल्कुल लो फ्लेम पे सीटी आई है, तो मैंने बंद कर दिया था। और ये देखिए जब सीटी निकल गई ना तो मैंने खोला, देखिए किस कितनी सारी पानी इसमें निकल गए हैं। और हाँ, इस पानी से आप आटा गूंद सकते हैं।
तो छन्नी
छन्नी की मदद से हम सारा पानी छान लेंगे। और एक मैंने इसको बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया क्योंकि बर्तन बहुत ही छोटा था। और अच्छे से इसको मतलब फैला देंगे, ठंडा कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना। मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पर क्लिक कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और लेंगे यहाँ पे सरसों का पाउडर। अगर आपके पास सरसों का पाउडर ना हो तो आप सरसों को तुरंत मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं, मैंने वही किया है। और लगभग बड़े चम्मच से तीन चम्मच के करीब मैंने इसमें सरसों पाउडर डाला है। चार इंच अदरक के टुकड़े को मैंने ग्रेट कर लिया है। अदरक का बहुत अच्छा टेस्ट है, मेन रोल है इसमें, बहुत मतलब इसमें जितनी चीज़ है ना सारों का, सारी चीज़ों का मेन रोल ही है। और चार छोटी छोटी हरी मिर्च डाला है मैंने, आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं अगर तीखा ज़्यादा पसंद हो। दो चम्मच डाला है मैंने इसमें हल्दी पाउडर, जिससे कलर खूबसूरत आएगा इसका। और स्वाद अनुसार नमक। और इसको वो अच्छे से मिक्स करेंगे, मतलब ताकि जो कोटिंग है ना नमक हल्दी की, हल्दी नमक की, पूरे मतलब लौकी पे चढ़ जाए। लौकी कटी हुई मतलब <laughs> रायत जो raita हम बना रहे हैं ना उस पर अच्छे से कोटिंग हो जाए। जितने अच्छे से मिक्स करेंगे और बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं करेंगे वरना जो हमारी लौकी है ना वो मैस मैस हो जाएगी। और हाँ, आधा के जी के करीब ये दही होगा, मैंने उसमें से सौ ग्राम रख लिया था, दिया था उसके मतलब चार सौ ग्राम के करीब इसमें मिलाया था।
आप मार्केट वाली भी दही डाल सकते हो और ख़ुद जो जमाई हो ना वो भी। ना ज़्यादा पतला डालें दही और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा, मतलब मीडियम जिस टाइप का दही था ना मेरा उस टाइप का डालें। और ये जीरा पाउडर, और जीरा पाउडर ना हो आपके पास तो आप जीरे को रोस्ट कर ले तवे पे और उसको मिक्सी में ग्राइंड कर ले। मैंने वही किया है, वही करती हूँ मैं, उसी तरह से जीरा पाउडर बना के रखती हूँ दही बड़े वगैरह के लिए। और फिर इसी वक्त डालेंगे इसमें सरसों का तेल। सरसों के तेल के ऊपर ही डालेंगे हम मिर्ची पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर की, मतलब इससे इतना अच्छा कलर आएगा ना और वो तीखेपन को भी बैलेंस करेगा। जब हमने हरी मिर्च कम डाली थी तो इसको भी बैलेंस कर लेगा। और जब वो मिर्ची पाउडर डाले ना तेल के ऊपर तो उसको अच्छे से डिप कर दे तेल में, उसके बाद आप मिक्स करें, देखिएगा थोड़ी देर बाद, दो चार मिनट बाद आपका कलर इतना अच्छा आएगा ना raita का कि मैं क्या बताऊँ। और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप मतलब गांव वगैरह में तो लौकी आराम से मिल जाती है, आपका बनाना बहुत आसान होगा और बिल्कुल बच्चों का खेल है बनाना, पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाती है ये। सिर्फ बॉईल करने तक में जो टाइम लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।